Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा third playing with numbers exercise 3.5 का क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे। Here are two different trees है हमारे पास। ये फैक्टर जब हम प्राइम फैक्टर करते हैं किसी नंबर के तो उसका मेथड होता है, इसको बोलते हैं ट्री मेथड। ट्री में मतलब यहाँ पे जड़ है, इसकी शाखाएं निकलती हैं, एक शाखा से फिर अन्य शाखाएं निकलती है, इसलिए इसको बोलते हैं हम ट्री मेथड। ये हमारा प्राइम फैक्टर निकालने का ट्री मेथड होता है। अब ट्री मेथड दिए यहाँ पे, दो ट्री मेथड दिए हैं सिक्सटी के, वन और two. Write the missing number, हमने मिसिंग नंबर फाइंड आउट करने। अब ट्री मेथड में क्या होता है, जैसे हम सिक्स से डिवाइड करें, सिक्स से डिवाइड कर कितने हो जाएगा, तो दूसरी साइड हमारे उसका क्वेश्चन राइट करते हैं, सिक्स वन जा सिक्स और जीरो की जीरो। अब देखो हम इसको टू से डिवाइड कर रहे हैं, टू से सिक्स कितने पे जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, ऐसे हम इसको फिल करते हैं। और फाइव से डिवाइड करेंगे टेन को तो कितने में जाएगा, फाइव टू जा टेन, यानी जिस नंबर से हम डिवाइड करते हैं सेकंड नंबर जो क्वेश्चन है हम दूसरी साइड राइट करते हैं। ये हमारा ट्री मेथड होता है। अब इस तरह से हमारे पास सेकंड बी पार्ट में भी अब थर्टी को डिवाइड करें, थर्टी टू जा सिक्सटी, ये हमारा हम ट्री मेथड वहां तक लेके जाते हैं जहां तक हमारे प्राइम नंबर आते हैं। Which number divide by one and itself, वो हमारे होते हैं प्राइम नंबर, यानी जैसे टू थ्री फाइव सेवन फिर इलेवन थर्टीन सेवनटीन नाइनटीन, ये सभी के सभी हमारे प्राइम नंबर हैं। तो जहाँ तक हमारे ये नंबर नहीं आता तब तक हम डिवाइड प्रोसेस करते रहते हैं। जैसे हमारे पास अब थर्टी थर्टी डिवाइड होता है तो टेन से टेन थ्री जा थर्टी। अब टेन को डिवाइड करना है, आपकी चॉइस है किसकी टेबल में, टू की टेबल में जाता है, तो यहाँ पे एक अपनी चॉइस से नंबर राइट करो। टू की टेबल में डिवाइड करोगे टेन को कितने पे जाएगा, फाइव पे, टू फाइव जा टेन। हमारा ट्री जो होता है वहीं तक प्रोसेस में होता है। जैसे हमारे पास अब टू प्राइम नंबर आ गया, फाइव भी प्राइम नंबर है, थ्री भी प्राइम नंबर है और टू भी प्राइम नंबर है। तो इसके प्राइम फैक्टर हमारे पास क्या बने, प्राइम जो फैक्टर हैं इसके क्या है, टू मल्टीप्लाई एक टू यहाँ पे है, थ्री और फाइव, यानी जहाँ पे हमारी शाखाएं एंड होती है two multiply three multiply five multiply ten sorry five, ये आपके फाइव डिजिट फोर डिजिट हैं जो आपके मल्टीप्लाई के अंदर आएंगे। अब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, आपका रिजल्ट सेम आएगा। और प्राइम फैक्टर, प्राइम फैक्टर के अंदर क्या नहीं होता, एक तो जिसके हम फैक्टर कर रहे हैं, जिस भी कंपोजिट नंबर के हम फैक्टर कर रहे हैं वो नहीं होता, यानी सिक्सटी नहीं होता। हम आल फैक्टर लिखते हैं तो उसमें हम वन भी काउंट करते हैं और जिस नंबर से डिवाइड करते हैं वो भी काउंट करते हैं, लेकिन इसके अंदर हमारे पास न वो नंबर काउंट होता है और न वन काउंट होता है, तो इसको बोलते हैं हम प्राइम फैक्टर।
जो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो जब हमने क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो लास्ट पॉइंट किया था उसी के ऊपर बेस्ड है। Which factor are not include, include होता है उसको शामिल कर, नहीं करते in the prime factorization of the composite number. आपका देखो हमारे पास मान लो थर्टी आपका कंपोजिट नंबर है, कंपोजिट नंबर है, thirty is a composite number. Composite क्या होते हैं, जो वन और खुद के अलावा किसी और से भी, जैसे आपका टू से भी डिवाइड होता है, ये आपका फाइव से भी डिवाइड होता है, सिक्स से भी डिवाइड होता है, फिफ्टीन से भी डिवाइड होता है, टेन से भी डिवाइड होता है। तो ये हमारे ऑल फैक्टर होते हैं, इसको डिवाइड करने वाले सभी के सभी नंबर ये हैं। लेकिन हमारे पास जब हम प्राइम फैक्टर करते हैं, जैसे हमने ट्री मेथड से किया, प्राइम फैक्टर हमने ट्री मेथड से कैसे करेंगे, सबसे पहले अगर इसको हमने टेन से डिवाइड करेंगे तो टेन पे कितने जाएगा, टेन थ्री ज़ा थर्टी। फिर इस टेन को भी डिवाइड कर सकते हैं किससे, टू से, टू फाइव ज़ा टेन, इस तरह से। तो इसके प्राइम फैक्टर क्या बने, टू मल्टीप्लाई फाइव मल्टीप्लाई थ्री, ये इसके प्राइम फैक्टराइजेशन, यानी इसको बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन, जिसमें सभी के सभी नंबर प्राइम नंबर होते हैं। अब इसके अंदर देखो ये इसके प्राइम फैक्टर, इसके अंदर क्या काउंट नहीं है, न तो थर्टी काउंट हुआ और न ही वन काउंट हुआ। लेकिन जब हम फैक्टर राइट करते हैं ओनली फैक्टर, तो उसमें वन भी काउंट होता है और खुद भी। तो इसका आंसर आता है वन एंड इटसेल्फ। कि जब भी हम किसी नंबर के कंपोजिट नंबर के फैक्टर करते हैं तो उसमें वन और वो खुद काउंट नहीं होता, बाकी सभी के सभी नंबर काउंट हो सकते हैं, कोई भी नंबर उसकी फैक्टराइजेशन में अंदर आ सकता है। तो इस आपका question number third. Question number fourth है write the greatest four digit. Greatest four digit हमारे पास सबसे बड़ी डिजिट होती है नाइन नाइन, ये हमारे पास ग्रेटेस्ट फोर डिजिट की हमने नंबर राइट कर दिया। Express it in the terms of prime factor. Prime factor हम या तो इस मेथड से करते हैं या हम ट्री मेथड से करते हैं। जब हम ट्री मेथड से शाखाएं निकाल के ऐसे हम, ये हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन का जो एलसीएम का मेथड होता है उस तरीके से करते हैं, फैक्टर बना के प्राइम फैक्टर, और ये हमारा ट्री मेथड, दोनों मेथड से हम कर सकते हैं। लेकिन अब हम इस क्वेश्चन जो ये हमारी एक्सरसाइज है इसके अंदर हम सभी ट्री मेथड से करेंगे। इसके प्राइम फैक्टर कैसे बनाएंगे हम, आल फैक्टर तो अलग तरीके से लिखते हैं और ये प्राइम फैक्टर हम इस तरीके से। सबसे पहले देखो नाइन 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 है तो थ्री से डिवाइड होगा हमारे पास। यहाँ हम वो नंबर राइट करते हैं जिससे हमारे पास देखो थ्री थ्री जा नाइन, फिर नाइन उतारोगे थ्री थ्री जा नाइन, फिर थ्री थ्री जा नाइन और फिर थ्री थ्री जा नाइन। फिर इसको हम किससे डिवाइड कर सकते हैं, थ्री से। थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री और थ्री वन जा थ्री। ये हमारे पास इस तरह से इसके फैक्टर आ गए। अब थ्री को तो आगे ब्रेक नहीं कर सकते। अब ये हमारे पास देखो किस पे जाएगा, इलेवन पे जा सकता है क्योंकि वन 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 है। इसको हम इलेवन से डिवाइड करेंगे। सबसे पहले इलेवन से डिवाइड करेंगे, इलेवन वन जा इलेवन, क्योंकि इसको इलेवन से आप अलग से डिवाइड करके चेक कर सकते हो। इलेवन वन जा इलेवन, फिर वन उतारोगे नहीं जाएगा, नहीं जाने की जीरो, फिर आप वन उतारोगे, इलेवन वन जा इलेवन, तो आपका वन हंड्रेड वन आया। और वन हंड्रेड वन किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होता, it is divide by one and itself. हमारा जो ट्री है वहीं पे प्रोसेस एंड होगा जहाँ पे हमारा प्राइम नंबर आएगा। ये भी हमारा प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है और ये भी प्राइम नंबर है। तो नाइन नाइन के हमारे पास नाइन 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 के प्राइम फैक्टर हुए three multiply three multiply eleven multiply one hundred one. तो ये इसके प्राइम फैक्टर हैं। और प्राइम किसी भी कंपोजिट नंबर, यानी ये किसी और से डिवाइड होता है तभी तो इसके फैक्टर हुए हैं। किसी भी कंपोजिट नंबर को अगर प्राइम फैक्टर की फॉर्म में राइट करते हैं तो उसमें वन और इटसेल्फ खुद नहीं होता। जो क्वेश्चन नंबर थर्ड था हमारा कि किसी भी प्राइम फैक्टराइजेशन के फैक्टर करते हैं प्राइम फैक्टर, तो उसमें वो खुद और वन नहीं होता, बाकी सभी के सभी नंबर हो सकते हैं, प्राइम नंबर हो सकते हैं। तो this is question number fourth. Dear students, if you like our video then subscribe the channel. Thank you, have a nice day.